नमस्कार बहुत स्वागत है आपका बेखरें नियूज देट इन इंडिया आपके साथ हूँ मैं लवी नाराज नमस्कार मैं हूँ आपके साथ शुवानी पांडे और शुरुवात करेंगे इस्राइल हमास जंग से इस्राइल ने गाजा में ग्राउंड ओपरेशन शुरू किया है लेकिन उसी गाजा में हमास की कबजे में दोस्तों से ज्यादा बंधक हैं जिसमें इस्राइल के नागविकों के साथ ही विदेशी भी शामिल है और जब युद 24 वे दिन में पहुंच गया है तो इस्राइल के लोगों का सब रटूपने लगा है और वो सब बंधकों की सुरक्षा को लेकर चलते थे और उहें रखता है कि अगर ग्राउंड ओपरेशन में हमास पर हमले होते हैं तो उनके अपनों को बहुत भारी नुक्सान पहुंच सकता है हमास के लड़ाकों को पाताल से निकाल कर मारने के लिए इस्राइल की सेना घाजा में दाखिल हो चुकी है शप्पे शप्पे में तलाशी अभियान चलाया जा रहा है हवा और समुद्र से भी भारी बंबारी हो रही है ताकि हमास के लड़ाकों को सुरंग से निकलने की हिम्मत न हो इस्राइल के सैनिक टैंकों के साथ आगे बढ़ रही है अब जंग में वो दौर आ चुका है जहां इस्राइल के कमांडो हमास लड़ाकों को उनकी मांग में घुसकर ही धेर करेंगे घाजा पहले इस्राइल के हवाई हमलों से तबाह हुआ और अब आस्मानी प्रहार से बच निकलने वालों को भी चुन चुन कर मारा जा रहा है अब इस्राइल की सेना उन फिकानों तक पहुँच रही है जहां आस्मान से बम गिरा कर हमास के लड़ाकों को मारना आसान नहीं था जमीनी लड़ाई में हमास के लड़ाके इस्राइली कोर्स को पड़ी चुनौती दे रही है इस्राइल जानता है कि हमास के लड़ाके गोरिल्ला प्रहार में माहिर है हमास के लिए युद्ध के नियम कोई मायने नहीं रखते इसलिए एस्राइली सेना को काफी समल कर उपलेशन चलाना पड़ रहा हमास के लड़ाकों ने जहान बूच कर अस्पताल के करीब ठिकाने बनाये हैं जिस से एस्राइल की सेना का रिवाय के दौरान उन पर हत्यारों का इस्तेमाल नहीं कर सके ओ Night अटाल एक नच। मस्तेमाल प्राइब मस्तेमाल उतिकं चामிनो चामीर का खेफे टाबक बदकर उल oppos що मैं चामीर, रीजिएबरा, बटक बदकर प्दकर मैं चामीर, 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 हिात चामीर, हह उतिकंएश flour उतके लनicação और वेस्ट बैंक के जनिन में आमने सामने की जंग चल रही है इसरेली सेना पर इसी तरह ताबर तोब रॉकिट से हमले हो रहे है जनिन में इसरेल ने सेन अभियान चलाया है इस्राइल किसेना के मुवंट से सब्रेक इस्राइलने हमास के खिलाफ जो देकंड पेस्ट यानिद भूसरे चरन मदाख लोगया हैं जहा पहले चरन से जादा फोंज चराबा होनिक याशंगा हम हमासे प्याइलने की त्रहोग जा बंस प्रॉप फिल्चेज कर खिल्च झए कर दोओ। हमने बंस कर सकान को सकता है 16.8 कि ठावन चरुच जाता क्रशफ जूजह YouTube. 30.6 कि कि प्रॉटर्च के अट उन्हां जलखंगा एदराएल के जमीनी ऑपरेशन का साइड एप्ट भी देखने को मिलने लगा है घाजा में बनदक बनाएगाई लोगों की परीजनों ने तेल अवीब में विरौत प्रदरशन किया इस दोरान लोगों ने हातों में तक्तियां भी लेरकी थी जिसमें बंदकों की तजवीर थी और लिखा था कि उन्हें अभी घर लाएं विरोध प्रदर्शन के बाद इसरेल के रक्षा मंत्री योओ गैलन्ड प्रदर्शन कर रहे परिवारों से मिले जो और जो आएं विर्ण टोगें फॉर्बा के बाद बाद इस तो खॉझते हैं यह जो आएंक वाद था जग कर दो गाल से कि तुझता है जो बाद बायरा जो भाद एसराली इसानली गद्धान मंट्री विरनमिन नेतनयाहु से फोन पर बात की, इस दोरान उन्होंने साफ कहा कि इस्रैल को अपनी रक्षा घर्मे का अधिकार है, लेकिन उसे अंतराश्रिय मानुई कानून के मताबिक ऐसा करना चाहिए, जो नागरिकों के सुरक्षा को प्राग्मिर्टा देता है। इस्रैल को उसके रक्षा के अधिकार का भी समर्धर करते हैं। किन पॉइंट्स को चुना है और क्या रणनीते यहां से दिखाई देती है। ग्रैफिक्स के जरी आपको समझाने की कोशिश करते हैं। मैप के जरी आप इसे समझेए, इस्रैल ने तीन तरफ से ग्राउंड ओपरेशन शुरू कर दिया है। कि एक वो तरफ और एक ये और ये। लेकिन ऐसा नहीं है कि यहां पर सिर्फ तीन ही पॉइंट पर इसके अलावा हवास से भी हमले हो सकते हैं। तो देखिए, एर्स्ट्राइक्स तो लगातार हो रही है, समंदर से भी घेरने की, मेडिटेर्यान इन सी से भी घेरने की पूरी कोशिश है। तुरंट तुरंट नीचे के तरफ आ जाए, ताकि वहाँ पर जो हमले इस्रेयल अगातार कर रहा है, उसमें उनको नुक्सान नहों हो तो यहां बेत लाहिया और बेत खानून के रास्ते, गाजा शेहर में दाखिल यहां पर इस्रेयली से नहीं हुई। यहां से वो सीधे सीधे खान, यूनिस और राफा में दाखिल हो सकती है। झाल, यूनिस और राफा ज्यजय को परल्प यू यूनिस और राफा है। झाल, यूनिस औरेत बेत गाया झाल, फ्भाण़स पर दाफा को पर राफा है। झाल झाल